दोस्तो नमस्कार हर हर महादेब कैसे हैं आप लोग आज एक फिर नया वीडियो में आपका स्वागत हैं दोस्तो आज हम इस वीडियो में 2021 के स्रावन महीना कप से शुरू है सोमबार के लिस्ट इसके क्या पुजाबीदी है इसका क्या महत्ता है नाक पंचमी कप की है और स्रावन शिवरातरी कप है ये सारी जानकारी इस वीडियो के माईदियम से हम लेके आये हैं दोस्तो वीडियो को पुरा जरू देखिए दोस्तो इस साल 25 जुलाई से सावन का महीना सुरू हो जाएगा 25 जुलाई से 22 अगस्त तक सावन का महिना चलेगा दोस्तों अब हम बात करते हैं कि सावन सोमबार के लिस्टों के बारे में पहला सोमबार है 26 जुलाई को और दुसरा सोमबार है 2 अगस्त को तीसरा सोमबार है 9 अगस्त को और चोथा समबार है 16 अगस्त को 13 अगस्ट को नाक पंचमी है और 6 अगस्ट को सावन की महा सिवरात्री है दोस्तों अब हम बात करते हैं सावन महिना के महत्त के बारे में दोस्तों सावन का महिना बहुत ही अधिक महत्त होता है इस महिना में भगवान सीप की पुजा करने से सभी मनुकावनाय पूरी हो जाती हैं इस माह में किये गए सोंबार के ब्रत का फल बहुत जल्दी ही मिलता है जिन लोगों के बीवा में परिशानिय आ रही हैं उन्हें सावन के महिना में भगवान संकर की विशेश पुजा करनी चाहिए भगवान सीप की कृपा से बीवा संबंदित समझ्याय दूर हो जाती हैं इस माह में सीप जी की पुजा करने से सभी तरह के पापों से मुक्ति मिल जाती हैं और मृत्व के पस्चाप मोक्षा की प्राप्ति होती हैं दोस्तो आए हम अब जानते हैं सावन महिना के पुजाविदी के बारे में दोस्तो सुवजल्दी उड़ जाए और इस्नान आदी से निवित होने के बाद साब बस्त्रा धारन करे घर के मंदिर में दीप प्रजलित करें सवी देवी देवताओं का गंगा जल से अविश्यक करें सिबिलिंग में गंगा जल और दूट चड़ाए और दोस्तो हो सके तो पंचामरिच से सिबिलिंग में स्नान कराईए या सिपलिंग में अविश्यक कर लीजिए भगवान सिप को पुश्पा अर्पित करें भगवान सिप को बेल पत्र अर्पित करें भगवान सिप की आरती करें और भोग भी लगाए इस बात का ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का भोग लगाये जाता हैं भगवान सीप का अधिक से अधिक ध्यान करें तो दोस्तों ये था आज का वीडियो अगर इस वीडियो को अच्छा लगे तो अपने दोस्त तक जरूर सेर करिए ताकि ज़्याद से ज़्यादा लोगों को इस बारे में कुछ पता चल पाए और इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंड करके बताईए कैसा लगा और हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करिए और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना धन्यवाद